ओके एवरीवन, तो जैसे मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था कि Python का एक हल्का सा जो मैंने एक ब्रीफ किया था, तो मैंने ये भी बोला था कि नेक्स्ट चैप्टर हम एक थ्योरी का लेंगे और उसके बाद जितने चैप्टर्स होंगे उसमें कोई थ्योरी नहीं होगी, सारा कुछ प्रैक्टिकल होगा। तो Python की जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है थोड़ा सा उसके बारे में बात कर लेते हैं। दस मिनट से ज़्यादा इसमें समय नहीं लगेगा, उसके बाद हम डायरेक्टली हमारा लाइव सेशन स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो देखो Python क्या है बेसिकली, हम इसके बारे में बात करते हैं। देखो Python एक पॉपुलर programming language है और इसे गॉडियो वैन रोसम के द्वारा 1991 में रिलीज़ किया गया था। ऑल दो ये इसका जो वर्किंग थी ना, ये 1984 से चल रही थी, ठीक है। और ये बेसिकली वेब डेवलपमेंट के लिए सर्वर साइड, देखो स्पेशली मैंने लिखा हुआ है इसमें सर्वर साइड। इसका रीज़न ये है कि Python से पहले पीएचपी की प्रोग्रामिंग की जाती थी सर्वर साइड के लिए, ठीक है। जैसे एचटीएमएल पे हम कोई भी काम करते हैं तो मैंने एचटीएमएल के ट्यूटोरियल पे भी आप लोगों को बताया था कि जो कोडिंग होती है वो हाइड नहीं होती है। आप चाहे जावास्क्रिप्ट के कोड लिखो, आप चाहे एचटीएमएल के कोड लिखो, अगर आप लिखे हो वो हाइड नहीं होगी। लेकिन अगर कोई ऐसे कोड्स हैं जिनको आपको छुपाना है या फिर आप चाहते हो कि बैकएंड पे या फिर क्लाइंट एंड पे किसी को पता ना चले कि इस कोड में क्या एग्जीक्यूट हुआ है, जैसे होता है फॉर्म वैलिडेशन, ठीक है, एक एज एन एग्जांपल, तो मैं नहीं चाहता उसमें किसी को पता चले कि मैंने फॉर्म वैलिडेशन के लिए क्या क्या इनपुट दिए हुए हैं, तो मैं पीएचपी का यूज़ करता था। लेकिन पीएचपी की बहुत सारी लिमिटेशंस भी होती हैं, है ना। जैसे कि इसका लैंग्वेज थोड़ा सा टफ होता है, सिंटैक्स थोड़ा टफ होता है, मतलब पर्टिकुलरली अगर कोई नॉर्मल इंसान पीएचपी पढ़ना चाहे तो डायरेक्टली उसको एग्जीक्यूट करने में दिक्कत आएगी, रेदर देन उसको एचटीएमएल को पहले फॉलो करना पड़ेगा, जावा का हल्का फुल्का डिटेल लेना पड़ेगा, उसके बाद ही वो पीएचपी को प्रॉपरली एग्जीक्यूट कर पाएगा। लेकिन Python में ऐसा होता नहीं है। Python बहुत ही सिंपल सिंटैक्स होता है, एक डिक्शनरी वाला सिंटैक्स होता है। मैं आगे आपको बताऊंगा कि मैंने ऐसा क्यों कहा। और आप ऐसा समझो बेसिकली अभी कि इसीलिए ये बहुत ईजी प्रोसेस होता है इसका, इसीलिए वेब डेवलपमेंट में Python का यूज़ अभी सबसे ज़्यादा किया जाता है, ठीक है। दूसरा मैंने दिया सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, तो जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत इजी सिंटैक्स होता है और वेरी इजी टू लर्न होता है। आप बहुत लाइटली भी एनालिसिस करते हो और इसमें बहुत डीप जा सकते हो, सब कुछ क्रिएट कर सकते हो। Python ऐसी programming language है। तीसरा फॉर मैथमेटिकल फंक्शन, क्योंकि इसमें ना जितने भी ऑपरेटर्स होते हैं, arithmetic operator, logical operator, maximum operators, उसको आप एक्सपेंड कर सकते हो। उसका इतना ज़्यादा एक्सपेंशन का स्कोप होता है हमारे पास कि हम इसमें सारे ऑपरेशन कर सकते हैं, सारे मैथमेटिकल के सारे फंक्शन एग्जीक्यूट कर सकते हैं इजी मेथड से। और चौथा है इसमें सिस्टम स्क्रिप्टिंग।
सिस्टम स्क्रिप्टिंग आप ऐसा समझो कि ये कहीं पर भी अटैच हो जाता है, किसी भी लैंग्वेज की प्रोग्रामिंग, किसी भी सिंटैक्स, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से ईजिली इसको अटैच कर सकते हैं, किसी भी प्लेटफॉर्म से ईजिली अटैच कर सकते हैं। सारी लाइब्रेरी, सारी फंक्शंस प्रीबिल्ड है, अगर नहीं भी होते हैं तो आप एग्जीक्यूट बना सकते हो, मेड कर सकते हो, प्रीमेड भी अवेलेबल है, सब कुछ। तो हम सब कुछ सीखेंगे, ठीक है। अब बारी आती है कि what Python can do, Python क्या कर सकता है। देखो, Python can be used on a server to create web application, जो मैंने बताया कि इसको बैकएंड पे बहुत अच्छे से आप इस्तेमाल कर सकते हो। Secondly, Python can be used alongside software to create workflow. तो क्या मतलब हुआ है इसका, आप ऐसा समझो कि जैसे हम कोई कैलकुलेटर बनाते हैं, ठीक है, मैंने एक प्रोग्राम बनाया जिसमें, या मैं नॉर्मल प्रोग्राम नहीं बनाता, कैलकुलेटर फंक्शन लेता हूँ, ठीक है। तो देखो क्या होगा, मैं आपको क्रिएट मतलब एक हल्का सा एग्जाम्पल दे देता हूँ। जैसे मैं यहाँ लिखता हूँ कैलकुलेटर, ठीक है, और ये मेरा कैलकुलेटर ऐप जो है ये ओपन हो गया, ओके। तो देखो अब मुझे इसमें nine plus three plus six ये मैंने कर दिया, यहाँ पे आंसर आता जा रहा है। लेकिन अब मेरे पास कोई ऐसा इनपुट है जिसमें लिखा हुआ है कि नाइन इंटू ट्वेल्व जो होता है ना उसको प्लस करना है। तो मैं यहाँ ऐसा तो नहीं कर सकता ना कि मैं नाइन इंटू ट्वेल्व कर दूँ, क्योंकि मुझे प्लस करना है। तो पहले मैं नाइन इंटू ट्वेल्व करूँगा एक अलग से, उसके बाद जो आंसर आएगा उसमें मैं इस आंसर को प्लस कर दूंगा। तो नाइन इंटू ट्वेल्व कितना होता है, वन हंड्रेड एट। तो ये वन हंड्रेड एट को मैं लिख के प्रेस करूँगा। लेकिन जो इसके पहले का प्रोसेस था वो मुझे अलग से करना पड़ा ना। तो ये प्रोसेस ना Python में बहुत ईजी होता है, हमको अलग से नहीं करना पड़ता, ठीक है। कोई भी आप सॉफ्टवेयर रन कर रहे हो, सिंपल लॉजिक इसके लिए आपको चाहिए, आप नहीं चाहते उसको दिखो, आप सीधे आंसर लिखना चाहते हो, तो एक अलग से उसका टर्मिनल होता है, आप वहाँ पे इसको क्रिएट कर सकते हो। तो इसीलिए ये एक बेनिफिट होता है Python का। Secondly, Python can connect to database system, it can also read and modify files. ये तो ओवरऑल क्लियर है, ठीक है। Python के पहले, Python से पहले एसक्यूएल से हम यूज़ करते थे, एक ब्रिज बना के, ठीक है, एक कनेक्शन बना के, डॉट नेट पे भी ऐसे किया जाता था। लेकिन Python बहुत ईजी कर देता है मेथड को, आप डेटाबेस से कनेक्ट हो सकते हो, उसकी फाइल को मॉडिफाई कर सकते हो, रीड कर सकते हो, और बहुत सारे प्रोसेस। ये मैंने हल्का सा Introduction दिया है, आप लगभग सब कुछ कर सकते हो उसमें, ठीक है। नेक्स्ट है Python can be use to handle big data and perform complex mathematics, जो हमने यहाँ पर बात करी थी, राइट। तो इसीलिए ये Python ईजिली कर लेता है, ठीक है। बहुत बड़े बड़े डेटाबेस को हैंडल कर लेगा, कॉम्प्लेक्स डेटाबेस हैंडल कर लेता है। इसके सिंटैक्स, इसके लाइब्रेरीज इतने स्ट्रांग होते हैं कि ईजिली आप कोई भी टास्क ईजिली परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद Python can be used for rapid prototyping and for production ready software development. ये वाला प्रोसेस मैंने आपको यहाँ पर कंप्लीट कर दिया है, ठीक है, फिर भी ये मैंने अलग से इसलिए लिखा हुआ है ताकि किसी को दिक्कत ना हो, क्योंकि जो लैंग्वेज होती है ना उसको हम कहते हैं रैपिड प्रोटोटाइपिंग, जो मैंने बताया था आप लोगों को। हर बार एक प्रोग्राम पे आप अलग से किसी दूसरे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट ना करने के बजाय आप साइड बाय साइड उसकी प्रोग्रामिंग कर सकते हो और जो आंसर आया सीधे वहाँ पुटअप कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये हर लैंग्वेज में नहीं होता है रेदर देन Python. अब क्यों हम Python ही क्यों यूज़ कर रहे हैं? देखो, सबसे अच्छी बात, Python works on different platform like Windows, Mac, Linux, Raspberry Pi, कुछ भी आप यूज़ कर सकते हो, कहीं पर यूज़ कर सकते हो। जैसे मैंने पहले बताया, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम से, किसी भी इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट से, किसी भी लैंग्वेज से ये ईजिली अटैच हो जाता है। उसके जो प्री बिल्ट एनवायरनमेंट है उसको जल्दी से गेट कर लेता है और अपना फंक्शन एग्जीक्यूट कर देता है। सबसे अच्छी Python की यही बात होती है। दूसरी चीज़, Python has a simple syntax similar to the English language. ठीक है, जैसे कि मुझे कोई लैंग्वेज लिखना है, मैंने लिख दिया a is equal to eighteen और मैंने एक, अब मुझको इसको एग्जीक्यूट करना है, मैं चाहता हूँ कि 18 प्रिंट हो जाए, तो मैं सिंपल प्रिंट कमांड का यूज़ करूँगा। ये देखो नॉर्मल मैंने लास्ट में दिया हुआ है print, just print hello world लिखूंगा और ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। मुझे कुछ नहीं करना है, मैं एंटर का बटन दबाऊंगा, मुझे ना पेरेंथेसिस चाहिए ना मुझे ब्रैकेट्स चाहिए, कुछ नहीं। एंटर का बटन दबाऊंगा, वो बाय डिफॉल्ट डिक्लेयर कर देता है कि यहाँ पे सिंटेक्स को एग्जीक्यूट करना है और सीधे हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो जाता है। ये हम करके देखेंगे, बहुत मज़ा आने वाला है आपको। ठीक है, अब आ जाओ, हम कहाँ पे थे? Okay, Python has syntax to allow developers to write program with fewer lines than some other programming languages. मतलब Python का जो सिंटैक्स है ना बहुत सिंपल होता है और कोई भी डेवलपर एक नॉर्मल एक लाइन में ही मैक्सिमम सारे कोड एग्जीक्यूट कर सकता है। इसकी इतनी लाइब्रेरीज होती हैं कि आपको फुल प्रोग्राम लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। आप सीधे इंपोर्ट करो लाइब्रेरी को और वो उसके जो फंक्शन है उसको फॉलो करो, सिंपल एग्जीक्यूट हो जाता है बहुत ईजिली। और मैंने जैसे बताया कि ये इंग्लिश लैंग्वेज की सारे इसके सिंटैक्स हैं, सारे एट्रीब्यूट्स हैं, वैल्यूज़ हैं, तो ऑटोमेटिक आप बहुत ईजिली इसको कर लोगे। ठीक है, जैसे अदर programming language में हमको बहुत कुछ करना पड़ता है, हमको ब्रेसेस लगाने पड़ते हैं एग्जीक्यूट करने के लिए, हमको फंक्शंस देना पड़ता है, डिक्लेयर करना पड़ता है, है ना, बहुत सारा सेमी कोलोन कोलोन लगाना पड़ता है तब एग्जीक्यूट होता है। लेकिन Python के साथ ऐसा कुछ नहीं, बहुत ईजी है। ठीक, देखो Python runs on an interpreter system meaning that the code can be executed as soon as it is written, जो मैंने आपको बताया अभी। जैसे ही आप उसको कोड को लिखोगे और एंटर का बटन दबाओगे वो एग्जीक्यूट हो जाता है। मतलब प्रोटोटाइपिंग बहुत क्विक होती है इसकी, कुछ नहीं करना है हमको, बहुत फास्ट हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं सब कुछ। Python can be treated in a procedural way, an object oriented way और अ फंक्शनल वे, जो हमने वहाँ पे मैं जो मैंने ऊपर डिफाइन किया आपको, ये इसका मतलब ओवरऑल यही होता है। बस ये एक डिक्शनरी, ये एक नॉर्मल एकेडमिक लैंग्वेज है जिसको मैंने लिख दिया है यहाँ पे, क्योंकि ये चीज़ आपको कभी-कभी रटनी पड़ेगी और जो इस लैंग्वेज में मैं बता रहा हूँ वो बहुत ही कॉमन नॉर्मल लैंग्वेज है जिस लैंग्वेज मैंने समझा है। ठीक है, अब देखो गुड टू नो में आते हैं। The most recent major version of Python is Python 3। इसके पहले क्या चलता था? Python 2।
तो Python 2 में आप जितने भी पुराने डेवलपर्स को देखोगे या फिर जो, जो फैकल्टीज़ होते हैं ना कोचिंग इंस्टीट्यूट में, वो लोग देखना मोस्टली Python 2.7 में आपको बताते हैं। लेकिन ये जो Python 2.7 था ना, ये पहले यूज़ होता था और इसकी लिमिटेशंस थी। इसमें बहुत सारी लाइब्रेरी हम एग्जीक्यूट नहीं कर पाते थे। जो नए नए फंक्शंस हैं, नए नए ऑपरेटिंग सिस्टम हैं, नए नई सिंटैक्स हैं, आप मान लो कि नए नए जो अपग्रेड होते हैं वो Python 2 में मोस्टली काम नहीं करते। इसलिए एक Python 3 नया आया और अभी लेटेस्ट वर्जन चल रहा है, जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ अभी 3.9 चल रहा है। तो हम जो भी वर्किंग करेंगे वो 3.7 टू 3.9 के अंदर करेंगे और इसमें मैक्सिमम फंक्शन जो है एग्जीक्यूट हो जाते हैं। ठीक है, तो ये था इन दोनों में डिफरेंस बेसिक। और डिफरेंस जो है हम धीरे धीरे प्रोग्राम बनाएंगे ना तो आपको और क्लियर होता जाएगा। Although not being updated with anything other than the security update is still quite popular. ठीक है, इसको छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, हम सिक्योरिटी अपडेट में जाने नहीं वाले। इसके लिए मैं एक लाइब्रेरी बताऊंगा आपको, आप इजीली समझ जाओगे कि क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं। ठीक है, अब देखो Python syntax compare to the other programming language, जो मैंने एग्जीक्यूशन की बात करी थी ना, ये भी मैंने लिख दिया है। Python was design for readability, ये बहुत बड़ी चीज़ है। आप किसी भी programming language को देखो, जावा को देखो, PHP को देखो, HTML को भी देख लो, है ना, लेकिन सब में रीडेबिलिटी नहीं है। मतलब जब तक कोई व्यक्ति उसका जानकार नहीं होगा, उसके सिंटेक्स के बारे में पता नहीं होगा, उसकी एलिमेंट्स के बारे में नहीं पता होगा, वो अच्छे से पढ़ नहीं पाएगा उसको। लेकिन Python में ऐसा कुछ नहीं है, सारे के सारे जो एलिमेंट्स हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज को बिलोंग करते हैं। प्रिंट मतलब प्रिंट, सिंपल। ठीक है, तो आसानी से कोई उसको पढ़ लेता है, भले एग्जीक्यूशन में थोड़ा समय लगे, लेकिन वो समझ ज़रूर जाएगा कि ये क्या लिखा हुआ है। Okay, and had some similarities to the English language with influence from the mathematics, जो मैंने अभी आपको बताया। Okay, Python uses a new line to complete a command, जो मैंने बताया एंटर जैसे ही दबाओगे एग्जीक्यूट हो जाएगा। ठीक है, लेकिन दूसरी programming language में क्या होता है, हमको ऑफन सेमीकोलन का यूज़ करना पड़ता है एग्जीक्यूशन के लिए, पेरेंथेसिस का यूज़ करना पड़ता है, ब्रैकेट्स का यूज़ करना पड़ता है, तो थोड़ा सा क्वाइट डिफिकल्ट हो जाता है उसको एग्जीक्यूट करना। कभी-कभी कोई कॉमा छूट गया तो पूरा एरर आ जाता है। लेकिन Python में ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, इसमें Python में एक चीज़ होती है जिसको हम कहते हैं indentation. ये चीज़ Python में बहुत ज़रूरी होती है और throughout the whole series, whole chapters मैं आपको इस indentation के बारे में क्लियरली डिफाइन करूंगा, आपकी कहीं पर भी गलती नहीं होने वाली है। ठीक है, using white space to define scope such as scope of loop, function and classes, other programming language often use curly braces for this purpose. ठीक है, indentation बहुत ज़रूरी है और वाइट स्पेस को एग्जीक्यूट करने के लिए आप समझो कि वाइट स्पेस भी उसके लिए एक फंक्शन होता है। क्यों Python ये समझता है कि या तो ये लूप है या फंक्शन है या क्लासेस है, कुछ ना कुछ तो है ये, इसने वाइट स्पेस जो है इंटेंशनली दिया हुआ है। वो ये नहीं समझता है कि इसने इंटेंशनली नहीं दिया हुआ है, वो छूट गया होगा, तो वहाँ पे वो एरर कर देगा। ठीक है, ये हम प्रोग्राम जब बनाएंगे तो आपको देखोगे बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। अब एग्जाम्पल ले लो, ये चैप्टर हमारा खत्म हो गया, इतनी चीज़ें हमारी थ्योरी पे। ठीक है, देखो एग्जाम्पल सिंपल है, मैंने प्रिंट लिखा, उसको एक इंग्लिश लैंग्वेज वाली कमांड दी, भाई प्रिंट कर दो, क्या प्रिंट कर दो, हेलो वर्ल्ड प्रिंट कर दो। मैंने यहाँ पे एंटर का बटन दबाया, हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया, सिंपल।
ठीक है, तो ये एक पहला छोटा सा प्रोग्राम था। इसको बनाना कैसे है मैंने आपको बताया था लास्ट में कि विजुअल स्टूडियो को डाउनलोड कर लेना। तो विजुअल स्टूडियो की पूरा इंस्टॉलेशन भी मैंने आपको बता दिया है। अब जो हम करेंगे, ये हमारा थ्योरी क्लासेस ख़त्म, इसको आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है, वेबसाइट पे जाके आपके ये नोट्स के काम आ जाएगा। और अब हम पूरा थ्योरी ख़त्म करके पूरा प्रैक्टिकल करेंगे। तो मोस्टली जो हमारा थ्योरी पार्ट था, हम Python के बारे में मैंने आपको बता दिया, इससे ऊपर कुछ नहीं है। आप कितना भी बुकिश लैंग्वेज पढ़ लो, ओवरऑल कंक्लूजन यही निकलने वाला है कि दिस इज़ Python, ठीक है। तो आप फटाक से टाइम वेस्ट नहीं करते, अब जल्दी से हम अपना लाइव सर्वर ओपन करते हैं और सीधे python tutorial पे जाते हैं। ओके, चलो।